Reproduction in algae के बारे में देखते हैं। शैवालों में किस प्रकार का reproduction या प्रजनन होता है, कैसे वो अपनी संख्या में वृद्धि करते हैं। तो reproduction में आप तीन टाइप का जानते हैं, vegetative reproduction, asexual और sexual reproduction. ठीक है, तो सबसे पहले vegetative टाइप का reproduction देखते हैं। इसमें क्या होता है कि किसी प्लांट जो थैलस होता है algae का, उसमें किसी vegetative पार्ट से नया प्लांट तैयार होता है। जैसे सबसे मोस्ट कॉमन है cell division. ठीक है, यूनिसेलुलर algae जो है, जिनमें एक कोशिका ही होती है, सेपरेट होती है, और वो उसके एक सेपरेट मेंबर होते हैं, एक यूनिट होता है, तो उसमें cell division जब होगा तभी क्या होगा कि नई कोशिकाएं या सेल्स डेवलप होंगे। तो मतलब वो क्या कर रहा है, reproduction कर रहा है cell division के माध्यम से। ठीक है, इसमें सिंपल cell division होता है, माइटोसिस टाइप का होगा। साइनोफाइसी चूँकि प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं होती हैं, तो साइनोफाइसी में क्या होगा कि इस तरीके से एक बीच में कंस्ट्रक्शन होता है और फिर वो ऐसे सेप्टम निर्माण हो जाता है। ठीक है, प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में समसूत्री विभाजन से अलग टाइप का विभाजन होता है ना। ठीक है, तो इसमें cell division जो भी होता है, तो cell division के माध्यम से भी reproduction होता है। दूसरा देखते हैं fragmentation. Fragmentation में क्या होगा कि जो इसमें थैलस होते हैं, थैलस कई कई बार कैसे होते हैं, लंबे लंबे तंतुवत होते हैं ना, फिलामेंट्स होते हैं। तो अगर ये फिलामेंट्स कहीं बीच से कट जाए तो क्या होगा कि ये दो टुकड़ों में विभाजित हो जाएगा या दो से ज़्यादा टुकड़े में विभाजित हो सकता है, और सभी टुकड़े एक नया फिलामेंट बना लेंगे। कैसे? Cell division होगा और उनके फिलामेंट में ग्रोथ होगा और एक नए प्लांट के रूप में डेवलप हो जाएंगे। तो इस माध्यम से क्या होगा, वो अपनी संख्या में वृद्धि कर रहे हैं। कौन? शैवाल। तो ये भी एक तरीका है जिससे शैवाल की मात्रा में वृद्धि होती है। ठीक है, तो फ्रेगमेंट्स हो जाएंगे और जो टूटे हुए फ्रेगमेंट्स हैं यानी टुकड़े हैं फिलामेंट्स के या आ, किसके, एल्गल फिलामेंट्स के, हाइफा के, तो उसमें से क्या होगा, नए प्लांट्स तैयार हो जाएंगे। तो fragmentation यानी टुकड़े में टूटना सिंपल टाइप का है। hormogones, hormogones कैसे बनते हैं इसको देखते हैं। ये भी शॉर्ट फ्रेगमेंट्स ऑफ थैलस होते हैं। ठीक है, थैलस क्या होगा, छोटे छोटे टुकड़े में टूटेगा। कैसे टूटेगा देखिए, ये कोशिकाएं हैं, ठीक है, ऑसिलेटोरिया में चपटी कोशिकाएं होती हैं, चौड़ाई जिनकी ज़्यादा होती है, लंबाई कम होती है ना। तो उनके बीच बीच में अगर कुछ कोशिकाएं डेड हो जाएं तो क्या बन जाता है, सेपरेशन डिस्क बन जाता है। क्या बन जाता है, सेपरेशन डिस्क। जैसे यहाँ पर है ये, यहाँ पर ही कोशिका डेथ हो गई है, तो क्या हुआ है कि जो बा, बाकी छः से आठ कोशिकाएं हैं ये क्या है, एक टुकड़े में अलग से बना लिए हैं, जिस संरचना को हम क्या बोलते हैं, hormogones. ठीक है, बीच बीच में सेपरेशन डिस्क बन गया है सेल्स के डेथ होने के कारण ना। तो इस तरीके से क्या बनता है, hormogones बनते हैं और ये hormogones बाद में सेपरेट हो जाएंगे और अलग अलग प्लांट्स का निर्माण कर सकते हैं। Cell division होगा इनके बीच में और इनके जो फिलामेंट की लंबाई है वो लंबे होते जाएंगे, ठीक है। फिलामेंट यानी एल्गल हाइफा, यानी शैवाल के तंतु जो होते हैं, ये फिलामेंटस algae में ऐसा होगा ना। तो ये ऑसिलेटोरिया ये साइनोफाइसियन algae है, मतलब ब्लू ग्रीन algae है, जिसको साइनोबैक्टीरिया भी कहते हैं ना। hormogones से नॉस्टॉक में भी देखने को मिलता है। नॉस्टॉक में क्या होता है, जहाँ पर हेट्रोसिस्ट होते हैं, ये जो संरचना है ये हेट्रोसिस्ट है ना, तो हेट्रोसिस्ट के के जगह से वो टूट जाते हैं और सात आठ सेल्स का एक फिलामेंट, छोटा सा फिलामेंट बनता है, जिसे ही हम क्या बोलते हैं, hormogones या hormogonia. बहुत छोटे फ्रेगमेंट्स हैं फिलामेंट्स के, थैलस के। तो ये किसमें पाया जाता है, नॉस्टॉक में ऐसा ना। तो कहाँ पर से टूटते हैं, जहाँ पर हेट्रोसिस्ट पाया जाता है। हेट्रोसिस्ट एक स्पेशल संरचना होती है जो कि स्पेशल सेल्स होती हैं, ठीक है। तो जहाँ पर ये सेल्स बनेंगे बीच में, फिलामेंट के बीच में, तो वहाँ से वो फिलामेंट अलग हो जाता है, ठीक है। तो ये hormogones तैयार होते हैं नॉस्टॉक में भी, ऑसिलेटोरिया में भी। ऑसिलेटोरिया भी एक प्रकार का ब्लू ग्रीन algae है, नॉस्टॉक भी ब्लू ग्रीन algae है, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, short fragments of thallus. Hormospore, hormospore एक अलग से साइड में फिलामेंट्स हैं, उसके टिप में बनते हैं, यानी एपेक्स में बनते हैं, शीर्षस्थ प्लेस पर बनते हैं, तो इसको बोलते हैं hormospore. ये बाद में जर्मिनेट करके नया थैलस बनाते हैं, ठीक है। तो ये पाया जाता है हार्मोस्पोर्स किसमें पाए जाते हैं, वेस्चिएला लेनोसा, वेस्चिएला नाम के, ये भी साइनोफाइसियन algae है, मतलब ब्लू ग्रीन algae है, इसमें पाए जाते हैं hormospore, ठीक है। akinetes, akinetes vegetative structure भी कह सकते हैं, ठीक है। कई बार ये सेपरेट हो जाते हैं तो स्पोर की तरह तरह भी हम देख सकते हैं इनको, परंतु akinetes क्या होते हैं, थिक वॉल्ड रेजिस्टेंट सेल होते हैं, मतलब ये प्रतिकूल एनवायरनमेंट में भी, जिसमें जैसे पानी कम होने लगा है, सूखने लगी हैं, तो बाकी कोशिकाएं नष्ट हो जाएंगी ना, तो रेजिस्टेंस सेल होती हैं ये, मतलब प्रतिकूल एनवायरनमेंट में भी अपने आप को जीवित रख सकती हैं ना। तो इनमें मेन फीचर होगा थिक वॉल्ड, मतलब इनकी जो सेल वॉल है ये मोटी हो गई है, ठीक है, और ये प्रतिकूल एनवायरनमेंट में भी जीवित रह सकते हैं, मतलब पानी की कमी हो जाना, सूखे सूखा जब होने लगता है, तो इसे कहते हैं क्या, akinetes. Akinetes बाद में जर्मिनेट करते हैं कब, जब फेवरेबल कंडीशन हो या फेवरेबल एनवायरनमेंट हो, तो जर्मिनेट करते हैं और ये cell division होगा और पूरा एक फिलामेंट बनने लगता है ना, लंबा तंतु बनने लगता है और नया प्लांट तैयार हो जाता है।
इसमें प्लांट बॉडी मतलब थैलस बोलते हैं ना, फिलामेंट्स ही इसमें क्या होते हैं ज़्यादातर में थैलस होते हैं ना, ठीक है। तो ये एकाइनिट्स के माध्यम से भी reproduction होता है। आगे देखते हैं asexual reproduction. Asexual reproduction by spores होता है, ठीक है। तो इसमें एकाइनिट्स, क्लोरोफाइसी में एकाइनिट्स को भी एसेक्सुअल में लिखा हुआ था, तो एकाइनिट्स चूँकि हम देख चुके हैं वैसे ही होता है, ठीक है। मेन है इसमें एंडोस्पोर्स और एक्जोस्पोर्स, ठीक है। एंडोस्पोर्स क्यों हम बोल रहे हैं, क्योंकि ये इस तरह का एक संरचना बनेगा और इसके अंदर बने हैं बहुत सारे स्पोर्स, तो इन्हें हम क्या बोलेंगे, endospore. एक्जोस्पोर्स क्या है कि इस तरीके से ऊपर से खुल गया है हाइफा और उसमें से स्पोर्स बाहर की ओर निकलने लगे हैं, अंदर की ओर अभी भी बन रहे हैं, बाहर की ओर निकल रहे हैं, तो इनको एक्जोस्पोर्स कहते हैं, ठीक है। ये Dermocarpa और chamaesiphon में पाए जाते हैं। Dermocarpa में एंडोस्पोर्स पाए जाते हैं, chamaesiphon में एक्जोस्पोर्स पाए जाते हैं। ये दोनों जो शैवाल हैं ये ब्लू ग्रीन algae हैं, मतलब साइनोफाइसी के मेंबर हैं, ठीक है। तो endospore और एक्जोस्पोर किसमें पाया जाता है? Dermocarpa में endospore, chamaesiphon exospore, cyanophycean algae में, ठीक है। जू स्पोर क्लोरोफाइसी में देखते हैं। जू स्पोर का अर्थ है चलने वाले या मोटाइल फ्लैजिलेटेड स्पोर। क्यों? क्योंकि इसमें फ्लैजिला पाया जाता है, इसलिए ये फ्लैजिलेटेड कहलाते हैं ना। किसी में दो फ्लैजिला हो सकता है तो उसे biflagellated कहेंगे, किसी में चार फ्लैजिला होगा तो Quadriflagellated कहेंगे, किसी में फ्लैजिला का एक रिंग होता है, छोटे छोटे फ्लैजिलाओं का एक रिंग होता है, तो इसलिए इसको बहुत सारे फ्लैजिला हैं तो multiflagellated zoospore कहेंगे। जू स्पोर इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये मूव कर सकते हैं, चल सकते हैं ना, मोटाइल होते हैं। मोटाइल का अर्थ होता है चलने योग्य, यानी मूव, पानी में तैर सकते हैं। तो biflagellated zoospore जो है volvox में पाए जाएंगे, ठीक है। और Ulothrix में पाया जाता है Quadriflagellated zoospore, मतलब चार फ्लैजिला वाला जू स्पोर पाया जाता है। रिंग ऑफ फ्लैजिला पाया जाता है Oodogonium के multiflagellated zoospore में। जो Oodogonium एक फिलामेंटस algae है, जानते हैं ना, उसमें जो जू स्पोर होता है उसमें इस तरीके से एक रिंग में क्या पाए जाते हैं, छोटे छोटे फ्लैजिला पाए जाते हैं। ये इनकी तुलना में छोटे होते हैं ना। तो ये तीन टाइप के जू स्पोर्स देखने को मिलते हैं। ये तीनों जो algae हैं, volvox, Ulothrix और Oodogonium, ये क्लोरोफाइसी के मेंबर हैं ना। क्लोरोफाइसी यानी ग्रीन algae.
के शैवाल हैं। तो ग्रीन algae में जू स्पोर्स देखने को मिलता है ना। एप्लेनोस्पोर्स ये क्या होते हैं? तो एप्लेनोस्पोर्स जो हैं ये नॉन मोटाइल स्पोर्स हैं, मतलब जिसमें फ्लैजिला नहीं है, ठीक है, तो वो स्पोर्स क्या होंगे? एप्लेनोस्पोर्स, ठीक है। जैसे माइक्रोस्पोरा में एप्लेनोस्पोर पाया जाता है क्लोरोफाइसी में ना, और एप्लेनोस्पोर बाकी मेंबर्स में भी, बाकी शैवालों में भी पाए जाते हैं। जैसे ऑटोस्पोर्स बोलते हैं, आइडेंटिकल टू पेरेंट सेल्स। ये देखने में जो बाकी कोशिकाएँ हैं उनके जैसा ही देखने में होती हैं, इसलिए ऑटोस्पोर नाम दिया गया है। ये भी एप्लेनोस्पोर ही है ना। हिप्नोस्पोर थिक वॉल्ड एप्लेनोस्पोर है, यानी इसकी जो सेल वॉल है मोटी होती है, तो इसको नाम हिप्नोस्पोर नाम दे दिया गया है। ये भी एप्लेनोस्पोर का ही टाइप है ना। टेट्रास्पोर ये पॉलीसाइफोनिया में देखने को मिलता है, है ना। टेट्रास्पोर इन स्पोरोफाइट जो होता है उसमें टेट्रास्पोर बनते हैं। ये भी नॉन मोटाइल होता है ना, फ्लैजिला नहीं होते। पॉलीसाइफोनिया आप पढ़े होंगे, ये रेड algae होता है। कैसा algae होता है? रेड algae. रोडोफाइसी शैवालों में पाया जाता है। रोडोफाइसी एक क्लास है शैवालों का, जिसमें लाल कलर के शैवाल होते हैं, रेड शैवाल होते हैं, रेड algae होते हैं ना। तो उसमें टेट्रास्पोर पाया जाता है, उसके लाइफ साइकिल में आपने पढ़ा होगा। न्यूट्रल स्पोर्स ये asexual स्पोर हैं, पोरफायरा में देखने को मिलता है। पोरफायरा भी रेड algae है। कार्पोस्पोर्स ये पॉलीसाइफोनिया और बेट्रेकोस्पर्मम दोनों रेड algae हैं, दोनों में देखने को मिलता है, ठीक है। कार्पोस्पोरोफाइट डेवलप होता है, है ना, ये जाइगोट के बाद डेवलप होता है, ठीक है। कार्पोस्पोर्स देखने को मिलते हैं। मोनोस्पोर्स भी देखने को मिलते हैं बेट्रेकोस्पर्मम में। नॉन मोटाइल स्पोर हैं, यानी एप्लेनोस्पोर के ही ये टाइप हैं, अलग-अलग नाम दिया गया है अलग-अलग शैवालों में, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बता दिया। एप्लेनोस्पोर नाम याद रखना ज़्यादा ज़रूरी है, मतलब नॉन मोटाइल स्पोर्स जो कि गतिमान नहीं हो सकते, पानी में यूँ ही बहते बह सकते हैं, हल्के होते हैं तो, परंतु इनमें फ्लैजिला नहीं होता, इसलिए वो तैर नहीं सकते, अपने अपने एनर्जी के उपयोग से तैर नहीं सकते हैं ना, तो इनमें फ्लैजिला नहीं होता है, तो ये एप्लेनोस्पोर कहलाते हैं। फ्लैजिला होता है तो वो क्या कहलाते हैं? जू स्पोर। दो फ्लैजिला वाले, चार फ्लैजिला वाले और बहुत सारे फ्लैजिला वाले जो कि एक रिंग में होते हैं ना, तो ये क्लोरोफाइसी में फ्लैजिलेटेड होते हैं ना, ठीक है। रेड एल्गा में जनरली क्या होते हैं? नॉन फ्लैजिलेटेड स्पोर होते हैं, मतलब एप्लेनोस्पोर पाए जाते हैं रेड algae में। क्लोरोफाइसी में भी एप्लेनोस्पोर होते हैं।
ठीक है, Sexual reproduction देखते हैं। Sexual reproduction उसे कहते हैं जिसमें दो प्रकार के गैमिट बनते हैं, मेल और फीमेल गैमिट। दोनों आपस में फ्यूज होंगे तो जायगोट बनेगा। ठीक है, तो algae में दो तीन टाइप का देखने को मिलता है। isogamous reproduction. Isogamous क्यों बोलते हैं? क्योंकि दोनों गैमिट जो हैं, दोनों गैमिट कैसे हैं? सेम साइज के होते हैं। दोनों गैमिट एक ही साइज के होते हैं इस, ठीक है, इसीलिए इनको आइसोगैमिट्स भी कहा जाता है। और इस टाइप के reproduction को isogamous reproduction कहेंगे, Sexual reproduction में ना। ठीक है, दोनों गैमिट देखिए यहाँ पे फ्यूज कर रहे हैं, मतलब संलयित हो रहे हैं। ठीक, ऊपर ही नुकीले हिस्से से जुड़े और पूरा जुड़ गए। ठीक है, यहाँ, और ये क्या बन गया? जायगोट बन गया। ये जायगोट आगे जाइगोस्पोर बनाता है, मतलब ये इनमें अर्धसूत्री विभाजन होगा तो चार स्पोर बनते हैं ना। तो ये जो स्पोर हैं जाइगोस्पोर कहते हैं। बाद में ये अंकुरित होके जर्मिनेट होके नया थैलस बना लेते हैं, नया फिलामेंट बना लेते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से isogamous reproduction होता है। isogamous reproduction मतलब समझ जाइए दोनों गैमेट सेम है, साइज में कोई डिफरेंस नहीं है। एन आइसो reproduction, एन आइसो यानी दोनों गैमेट समान नहीं होंगे, इसका अर्थ समझिए, एक छोटा एक बड़ा और एक छोटा होगा। ठीक है, दोनों देखिए यहाँ पे फ्यूज कर रहे हैं, फ्यूज कर रहे हैं, इस तरह से जुड़ रहे हैं। डायग्राम को आप बना लीजिएगा। और ये जायगोट बन गया। बाद में ये अर्धसूत्री विभाजन होगा, मियोसिस होगा और जाइगोस्पोर बनाएंगे ना। तो जायगोट ही इसमें टू एन होता है, डिप्लॉयड होता है, बाकी तो सब हैप्लॉयड होते हैं ना। तो इस टाइप के reproduction को हम anisogamous reproduction कहेंगे। ये Sexual reproduction में आएगा, क्योंकि गैमेट्स का साइज में अंतर होता है, एक थोड़ा बड़ा होता है, एक थोड़ा छोटा होता है, है ना। तो बड़े वाले को हम फीमेल गैमेट कह सकते हैं, परंतु इसमें हम इस तरह से नहीं बोलते क्योंकि दोनों मोटाइल होते हैं, दोनों गैमेट क्या है, मूव कर सकते हैं, दोनों में फ्लैजिला है। isogamous में भी दोनों में फ्लैजिला थे ना। अब हम तीसरा टाइप देखेंगे, oogamous reproduction, जो कि Oodogonium में देखने को मिलता है। तो oogamous में क्या होता है कि जो फीमेल गैमेट होता है ये उगोनियम कहलाता है, ये काफ़ी बड़ा होता है साइज में, काफ़ी बड़ा होता है और ये हमेशा फिलामेंट से जुड़ा होता है, मतलब ये मूव नहीं करता है, तैरता नहीं है। जबकि जो मेल गैमेट है, जो छोटा गैमेट है, ये एंथेरिडियम कहलाता है, एंथेरिडियम के अंदर बनता है और ये क्या कहलाते हैं, एंथेरोजॉइड्स कहलाते हैं। एंथेरोजॉइड्स यानी तैर सकते हैं जो। Oodogonium में एग्जाम्पल लिए हैं, देखिए इसमें बहुत सारे फ्लैजिला का एक रिंग है कॉलर पे, यहाँ पे ना, जो छोटा सा बना है, है ना, उसके कॉलर है यहाँ पर, और वहाँ पर क्या है, बहुत सारे फ्लैजिला हैं, तो तैर सकता है, वो छोटा होता है ना। तो इसमें क्या होता है कि एंथेरोजॉइड्स जो कि मेल गैमिट है वो बहुत छोटे होते हैं, और जो उगोनियम है फीमेल गैमिट वो काफ़ी बड़ा होता है ये ना। तो इस प्रकार से ये क्या कहलाता है, ऊगैमस टाइप का reproduction कहलाता है। साइज में बहुत ज़्यादा अंतर होता है ना। और उगोनियम क्या होता है, ये हमेशा फिक्स्ड होता है, ठीक। तो यहाँ पर ये आएंगे और यहाँ पर एक रिसेप्टिव स्पेस होता है इसमें Oodogonium में खासकर, तो वहाँ से ये इंटर करते हैं इसके अंदर, ठीक है। और यहाँ पे जाइगो ऊ स्पोर बन जाता है, उगोनियम से ऊ स्पोर नाम देते हैं, इसी को जाइगोट भी बोल सकते हैं, ठीक है। दोनों फ्यूज होंगे, बाद में मियोसिस होगा तो ये क्या बनेंगे, चार स्पोर बन जाते हैं। तो Oodogonium में इस प्रकार का उगैमस दे, उगैमस reproduction देखने को मिलता है, जिसमें गैमेट के साइज में स्पष्ट अंतर होता है। केवल छोटा वाला गैमेट ही मूव कर सकता है, मोटाइल होता है, उसमें फ्लैजिला पाए जाते हैं। बड़े वाले जो गैमेट है यानी फीमेल गैमेट, जिसको उगोनियम कहते हैं, फीमेल गैमेट को इसमें उगोनियम कहा जाता है, याद रखिएगा शैवालों में। और जो छोटा स्मॉल गैमेट होता है मेल गैमेट, वो एंथेरोजॉइड्स कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, एंथेरोजॉइड्स, जो कि कहाँ बनते हैं, एंथेरेडियम के अंदर बनते हैं, ठीक है। एंथेरेडियम के अंदर बनते हैं तो क्या कहलाते हैं, एंथेरोजॉइड्स। शैवालों में ये नाम कॉमन याद कर लीजिए कि उगोनियम यानी फीमेल गैमेट की बात हो रही है, और एंथेरिडियम मतलब मेल गैमेट जिसमें बनते हैं, एंथेरोजॉइड्स कहते हैं मेल गैमेट्स को ना। उगोनियम हमेशा फिक्स होता है, ठीक। तो ये दोनों नाम आप पढ़ेंगे सभी शैवालों में ना। कुछ शैवालों में तो anisogamous होता है तो उसमें तो अलग अलग नाम नहीं देते हैं, मेल फीमेल गैमेट बोल देते हैं, आइसोगैमिट्स हम इसमें बोल देते हैं ना। तो anisogamous reproduction एंटेरोमॉर्फा शैवाल में पाया जाता है, ठीक है। किसमें पाया जाता है, एंटेरोमॉर्फा में anisogamous reproduction. Isogamous reproduction ये यूनिसेलुलर शैवालों में ही मिलेगा, जिसमें एक कोशिकीय शैवाल होते हैं, जैसे क्लेमाइडोमोनास में isogamous आइसोगैमिट्स पाए जाते हैं, मतलब isogamous reproduction इसमें होगा। क्लेमाइडोमोनास की कुछ कुछ स्पीसीज में anisogamous reproduction भी होता है, मतलब दोनों गैमेट के साइज में अंतर होता है। तो Sexual reproduction में हमने क्या देखा, तीन टाइप के, isogamous, anisogamous और oogamous type of reproduction. Oogamous type of reproduction ज़्यादा एडवांस्ड है, है ना। कैसे reproduction का डेवलपमेंट हुआ है ये भी हमको इसमें देखने को, समझने को मिलता है। और ऊगैमस ज़्यादातर हायर क्लास के algae में देखने को मिलेगा, ठीक है। ज़्यादातर में कैसा मिलेगा, ऊगैमस टाइप का reproduction देखने को मिलेगा, Sexual reproduction, ठीक है। बाकी जू स्पोर्स तो सभी में बनते हैं, जू स्पोर या एप्लेनो स्पोर्स बनते हैं ना। Asexual में हमने क्या देखा था, दो टाइप के ही स्पोर मेन याद रखिए, जू स्पोर और एप्लेनो स्पोर। एप्लेनो स्पोर के बहुत सारे नाम हमने अलग अलग देखे थे ना, वो अलग बात हो गई। exospore और endospore ये साइनोफाइसी में देखने को मिलता है, ये भी एप्लेनोस्पोर जैसे ही होते हैं, ठीक है। अंदर बनते हैं इसलिए इनको endospore हमने नाम दे दिया है, बाहर की ओर निकलते जाते हैं इसलिए exospore नाम दिया गया है, ठीक है, Dermocarpa और chamaesiphon में। akinetes भी जनरली vegetative स्ट्रक्चर के रूप में देखने को मिलता है, इसलिए इसमें भी रखते हैं, asexual में भी देखा हूँ मैं एक बुक में कि लिखा हुआ था, ठीक है। तो इसमें इतना ही देखते हैं।